नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं मैं आप सभी का YouTube channel Kuchaman online classes में। दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे हिन्दी व्याकरण से संबंधित वचन टॉपिक है, उससे संबंधित महत्वपूर्ण 35 प्रश्न दोस्तों, जो बार बार एग्जामों के अंदर है जो पूछे जाते हैं और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है दोस्तों वचन। तो ध्यान से इन 35 क्वेश्चनों को आपको देखना है, हर एक क्वेश्चन का आपको कमेंट करना है और अंत के अंदर आपको बताना है कि 35 में से कितने क्वेश्चन आपके सही हुए। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक कर देना और दबाकर अपने मित्रों के पास शेयर जरूर कर देना दोस्तों। तो चलते हैं दोस्तों पहले क्वेश्चन की ओर। सभी मित्र जो पहली बार चैनल पर आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर जरूर कर लेना। पहला क्वेश्चन है आपका, हिंदी में वचन कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के, तीन प्रकार के, चार प्रकार के या पांच प्रकार के। तो आपको बताना क्या है कि जो हिंदी है इसके अंदर वचन है वो कितने प्रकार के होते हैं। तो दोस्तों आप सभी को पता है हिंदी व्याकरण के अंदर अगर वचन की बात की जाती है तो कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के होते हैं। एक होता है एक वचन और दूसरा होता है बहुवचन। दोस्तों यहाँ पर द्विवचन की बात नहीं कर रहे हैं क्योंकि संस्कृत नहीं पढ़ रहे हैं, हम क्या पढ़ रहे हैं? हिंदी पढ़ रहे हैं। हिंदी के अंदर वचन दो प्रकार के होते हैं, एक वचन और बहुवचन। दोस्तों चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पर आपका right answer option number A रहेगा दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दो है दोस्तों, निम्न में से एक वचन है। चार ऑप्शन है, चारों ऑप्शनों में से एक वचन में एक वचन कौन सा है यह आपको बताना है। ऑप्शन है आपके चांदी, सोना, लोहा, उपरोक्त सभी। तो दोस्तों बात हो रही है एक वचन की, तो चांदी भी एक वचन है, सोना भी एक वचन है, लोहा भी एक वचन है। तो यहां पे आपका डी ऑप्शन यानी द ऑप्शन है जो क्या रहेगा, सही रहेगा, उपरोक्त सभी दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीन की ओर। तीन नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से बहुवचन शब्द है। चार ऑप्शन है, इनमें से बहुवचन शब्द का छांटना है आपको। ऑप्शन है आपके होश, दर्शन, हस्ताक्षर, उपरोक्त सभी। तो जल्दी से राइट आंसर कमेंट करें और जिन मित्रों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, अधिक से अधिक अपने मित्रों के पास पहुंचाने का कष्ट करें। तो बात हो रही है यहां पर बहुवचन की। होश भी बहुवचन है दोस्तों, दर्शन भी बहुवचन है, हस्ताक्षर भी बहुवचन है। आपका द ऑप्शन सही रहेगा, उपरोक्त सभी, यानी तीनों के तीनों अब ऐसा है, ये बहुवचन शब्द है दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चार की ओर। निम्न में से बहुवचन है। चार ऑप्शन है आपके सामने, लेखक, गुरु, युवा, भक्तजन। तो बताइए इनमें से बहुवचन शब्द कौन सा है? जल्दी से, सिंपल क्वेश्चन है दोस्तों।
बहुत अच्छा दोस्तों, सही है आप सभी का ऑप्शन दस सही रहेगा, भक्त जन। ये क्या है? बहुवचन शब्द है दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पांच की ओर। पांच नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से बहुवचन नहीं है। इनमें से बहुवचन कौन सा नहीं है यह बताना है। ऑप्शन देख लेते हैं, नदियां, खिड़कियां, साड़ियां, अधिकारी। तो जल्दी से पांच नंबर क्वेश्चन का कमेंट कर दो। और जो साथी मेरे को फेसबुक पे वीडियो देख रहे हैं, फेसबुक पे लाइव या ऑफलाइन वीडियो देख रहे हैं, वो साथी भी यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। यूट्यूब चैनल की लिंक आपको वीडियो के ऊपर मिल जाएगी। तो जो भी फेसबुक के मेरे मित्र वीडियो मेरे देखते हैं वो यूट्यूब पर जरूर आ जाएं, क्योंकि दोस्तों फेसबुक पे हर क्लास में लाइव नहीं कर पाता हूं, तो आप यूट्यूब पे आइए, वहां पर हर क्लास आपको लाइव मिलेगी। यहाँ पे आपका सही आंसर रहेगा ऑप्शन द अधिकारी। यहाँ पे बहुवचन नहीं है तो अधिकारी शब्द है, ये बहुवचन नहीं है दोस्तों। एक अधिकारी की बात हो रही है, अधिकारियों की बात नहीं हो रही है। बाकी तीनों के तीनों शब्द है ना, नदियां, खिड़कियां और साड़ियां, ये तीनों के तीनों शब्द बहुवचन है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छह की ओर। बस्ता इस शब्द में वचन है। जो बस्ता शब्द है इसके अंदर कौन सा वचन है दोस्तों? एक वचन है, सभी है, बहुवचन है, इनमें से कोई नहीं। तो यहां पे सभी का मतलब कि तीनों ऑप्शन है। तो सही आंसर है जो आपको कमेंट करके बताना है, बस्ता शब्द में वचन कौन सा है। तो कौन सा है दोस्तों? बस्ता। बस्ता के अंदर एक वचन है दोस्तों। बस्ता की बात हो रही है दोस्तों, तो एक बस्ता है तो एक वचन ही होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सात की ओर। बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों ये भी। विकारी पद के जिस रूप से किसी एक संख्या का बोध हो उसे कहते हैं, एक वचन कहते हैं, बहुवचन कहते हैं, दोनों कहते हैं, या इनमें से कोई नहीं। तो सिंपल क्वेश्चन सभी को पता है, विकारी पद के जिस रूप से किसी एक संख्या का, एक संख्या का मतलब एक ही वस्तु हो या एक ही स्थान हो, उसका अगर बोध हो तो उसे एक वचन कहा जाता है। आपका ऑप्शन ए है जो यहां पे क्या रहेगा, सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की ओर। आठ नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, विकारी पद के जिस रूप से किसी की एक से अधिक संख्याओं का बोध हो उसे क्या कहते हैं? तो दोस्तों एक से अधिक वस्तु हो, एक से अधिक स्थान हो, अगर उनका बोध हो तो उसे क्या कहा जाता है? एक वचन कहा जाता है, बहुवचन कहा जाता है, दोनों कहा जाता है, या उपरोक्त सभी। तो दोस्तों ध्यान से पढ़े, विकारी पद के जिस रूप से किसी की एक से अधिक संख्या का बोध हो तो उसे क्या कहा जाता है? उसे बहुवचन कहा जाता है। आपका ब ऑप्शन है जो यहां पे क्या रहेगा, सही रहेगा। चलते हैं नौ नंबर क्वेश्चन की ओर। नौ नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, जनता शब्द में वचन है।
एक वचन है, बहुवचन है, दोनों है, इनमें से कोई नहीं। तो बात आ रही है जनता शब्द की। तो जनता शब्द के अंदर कौन सा वचन आता है दोस्तों? बहुत अच्छा दोस्तों, जनता शब्द की बात हो रही है दोस्तों, तो जनता के अंदर हमेशा कौन सा वचन होता है? एक वचन होता है दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दस की ओर। दस नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, भगवान के लिए या भगवान के लिए या फिर निकटता सूचित करने के लिए निम्न में से किस शब्द का प्रयोग किया जाता है? मैं शब्द का, तू शब्द का, हे शब्द का, रा शब्द का। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा भी गया है। तो यहां पे जो आपका सही आंसर दोस्तों रहेगा वो रहेगा ऑप्शन बी तू। तो याद रखना है, भगवान के लिए या निकटता सूचित करनी हो तो उसके लिए अगर हम किसी शब्द का प्रयोग करेंगे तो वो शब्द रहेगा हमारा तू शब्द दोस्तों। बी ऑप्शन है जो आपका यहाँ पे क्या रहेगा, सही रहेगा। दोस्तों एक बात और बता दूं आप सभी को, अगर दोस्तों आपको किसी भी क्वेश्चन में ऐसा लगता हो कि सर ने बाई मिस्टेक इसमें कुछ गलत बताया है या ये मैंने कहीं पर ये पढ़ा है और सर ये बता रहे हैं, तो दोस्तों कमेंट कर देना। वीडियो खत्म होने के बाद आप कमेंट कर देना, मैं उसकी संपूर्ण जानकारी आपके सामने रखूंगा दोस्तों। लेकिन मित्रों शेयर और लाइक सभी साथी है जो लाइक और शेयर दबा कर करो दोस्तों। चलते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह की ओर। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, तिथि शब्द का बहुवचन है। तिथियों, तिथियां, तिथियों, इनमें से कोई नहीं। बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों और बार बार पूछा जाता है और आप सभी को पता है कि REET की भी तिथियां आ रही है दोस्तों, तीन चार तो आ चुकी है और आज और आई है नई तिथि अप्रैल के अंदर। तो दोस्तों जारी है, कब तक होती है ये भगवान पर है और सरकार पर है। लेकिन इस क्वेश्चन का जो सही आंसर रहेगा आपके वो रहेगा ऑप्शन बी दोस्तों, तिथियां। याद रखना है तिथि शब्द का बहुवचन तिथियां होती है दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बारह की ओर। बारह नंबर क्वेश्चन है, आपका बहुवचन होगा हम, आप लोग, बे, कोई नहीं। बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, आपका बहुवचन क्या होगा? तो दोस्तों आप, यह है क्या है, एक वचन है, और अगर आप बोलोगे आप लोग तो ये क्या हो जाएगा, बहुवचन। आपका ब ऑप्शन है जो यहां पे क्या रहेगा, सही रहेगा दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेरह की ओर। तेरह नंबर का क्वेश्चन है, साधु शब्द का बहुवचन रूप क्या होगा? साधु, साधुएं, साधु, कोई नहीं। तो शब्द क्या दिया है आपको दोस्तों, यहां पे शब्द दिया है साधु। साधु का पूछा क्या है, बहुवचन रूप पूछा है। तो दोस्तों यहां पे तीनों के तीनों जो शब्द दिए गए हैं आपको, ये तीनों ही गलत है। ये साधु के तीनों ही क्या नहीं है, बहुवचन रूप नहीं है। तो आपका द ऑप्शन है जो यहां पे क्या रहेगा, सही रहेगा दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौदह की ओर।
वर्षा शब्द का उचित बहुवचन चुनिए। वर्षा शब्द का बहुवचन बताना है दोस्तों। वर्षाएं, वर्षाओं, वृषा या वर्षा गण। तो जल्दी से कमेंट करके बताओ दोस्तों, वर्षा शब्द का उचित बहुवचन। देखते हैं किन किन साथियों का सही होता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये बहुत बार पूछा भी गया है, इसीलिए बोल रहा हूं। और जिन मित्रों ने अभी तक लाइक और शेयर नहीं किया है वो लाइक और शेयर जरूर कर दें। अगर दोस्तों पसंद आ रहा है वीडियो तो लाइक और शेयर कर दें, अगर पसंद नहीं आ रहा है तो कोई बात नहीं दोस्तों। तो यहां पे आपका सही आंसर रहेगा ऑप्शन है। तो दोस्तों वर्षा जो शब्द है ये एक वचन और बहुवचन में सेम रहता है, समान रहता है, इसमें परिवर्तन नहीं होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पंद्रह की ओर। पंद्रह नंबर का क्वेश्चन है, पुस्तक का बहुवचन है पुस्तकें, पत्रिकाएं, पुस्तकालय, ग्रंथ। तो ये तो सिंपल क्वेश्चन है, सामने आंसर है। यहां पे पुस्तक का बहुवचन पूछा जाता है और फिर यहां पर पत्रिकाएं दे दी जाती है, गलत हो जाता है। पुस्तकालय दे दिया जाता है, गलत हो जाता है। ग्रंथ दे दिया जाता है, गलत हो जाता है। तो पुस्तक का बहुवचन होता है पुस्तकें। आपका ए ऑप्शन है जो यहां पे क्या रहेगा, सही रहेगा। लेकिन ज्यादातर साथी क्या करते हैं कि पुस्तकालय के अंदर क्या होती है, अधिक अधिक बहुत अधिक पुस्तकें होती है, तो क्या कर देते हैं, पुस्तकालय कर देते हैं। दोस्तों ध्यान से देखना है आपको, यहां पर पुस्तकें रखने की जगह उनके बारे में नहीं पूछा गया, पुस्तकों पुस्तक का बहुवचन पूछा गया है, तो पुस्तक का बहुवचन होता है पुस्तकें। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सोलह है दोस्तों, नारी शब्द का बहुवचन रूप क्या होगा? नारी, नारियां, नारियों, नारियां। पूछा क्या है, नारी शब्द का बहुवचन। यहां पर दोस्तों नारी शब्द के बहुवचन की बात हो रही है, तो ज्यादातर साथी क्या करेंगे, ज्यादातर साथी यहां पर करेंगे आपके ऑप्शन ब, ऑप्शन स सही, लेकिन सही आंसर रहेगा नारियों, ऑप्शन द आपका यहां पे सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह की ओर। सत्रह नंबर का क्वेश्चन है, कौन सा एक वचन है? ऑप्शन देख लेते हैं पहले। अच्छे लेखक, कौन सी कृतियां, अपनी मातृभाषा, अन्य देशों। इनमें से आपको बताना क्या है कि एकवचन रूप कौन सा है, वो आपको बताना है दोस्तों। तो जल्दी से कमेंट करके बताइए दोस्तों। बहुत अच्छा दोस्तों, बात हो रही है एकवचन की, तो यहां पे एकवचन है दोस्तों अपनी मातृभाषा। अपनी मातृभाषा ये क्या है दोस्तों, एकवचन है। अच्छे लेखक, तो अच्छे लेखक तो लेखक तो बहुत हो गए दोस्तों, अच्छे लेखक बहुत हो सकते हैं। कौन सी कृतियां, तो कृतियां बहुत हो सकती है, कौन सी, कौन सी मतलब बहुत सारी कृतियां हैं। अन्य देशों, अन्य देशों का मतलब बहुत सारे देश। अपनी मातृभाषा, तो मातृभाषा तो एक ही होती है दोस्तों, तो एक वचन होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अट्ठारह की ओर। अट्ठारह नंबर का क्वेश्चन है, आगरा का बहुवचन होगा। आगरे, आगरो, आगरे बहुवचन नहीं होगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। आगरा क्या है दोस्तों? एक शहर है। अब दोस्तों हम बात करें जैसे जयपुर, तो जयपुर का बहुवचन जयपुर ही होगा क्या? जयपुर तो एक ही है, जयपुर तीन थोड़े हो सकते हैं, जयपुर पांच थोड़े हो सकते हैं। आगरा एक है, एक ही रहेगा, तो बहुवचन नहीं हो सकता आगरा का। ऑप्शन द है जो आपका क्या रहेगा, सही रहेगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उन्नीस की ओर। उन्नीस नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों, गुड़िया का बहुवचन होगा। तो गुड़िया का बहुवचन बताना है आपको। गुड़ियो, गुड़िया, गुड़ियाए, गुड़ी। पूछा क्या है? गुड़िया का बहुवचन। अब दोस्तों यहां पर ज्यादातर साथी क्या करते हैं कि गुड़िया का अगर बहुवचन पूछा जाता है तो कर देते हैं गुड़ियो। ये हमेशा क्या होता है, गलत होता है। गुड़िया होता है दोस्तों, गुड़िया का बहुवचन गुड़िया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बीस की ओर। बीस नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, इनमें से एक वचन बहुवचन का कौन सा युग्म सही नहीं है? आपको एक वचन और बहुवचन के युग्म दे रखे हैं, तो सही युग्म कौन सा नहीं है, गलत युग्म कौन सा यह बताना है। देखते हैं, घोड़ा घोड़े, आंसू आंसू, गली गलियां, चिड़िया चिड़िया। तो गलत युग्म कौन सा है वो आपको यहां पे क्या करना है, बताना है दोस्तों। बहुत अच्छा दोस्तों, तो दोस्तों घोड़ा घोड़े पहला सही है। सही की बात करें गले गलियां, गली गलियां ये भी सही है, चिड़िया चिड़िया ये भी सही है। तो यहां पे जो आपका सही ऑप्शन रहेगा वो रहेगा ऑप्शन ब, और गलत भी यही है दोस्तों। तो ब ऑप्शन यहां पे आपका क्या रहेगा, सही रहेगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इक्कीस की ओर। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, वचन का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? अब हम बीस क्वेश्चन वचन के पढ़ लिए हैं, लेकिन अभी तक वचन का शाब्दिक अर्थ हमने नहीं देखा। तो बताइए दोस्तों क्या होता है? अर्थवचन, एक वचन, संख्या वचन या बहुवचन। पूछा क्या है? वचन का शाब्दिक अर्थ। तो वचन का शाब्दिक अर्थ दोस्तों, वचन एक वचन और बहुवचन संख्या का बोध कराता है। तो शाब्दिक अर्थ क्या होता है वचन का? संख्या वचन। आपका सही ऑप्शन है जो यहां पे क्या रहेगा, सही रहेगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन बाईस की ओर। बाईस नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, वचन का एक अन्य अर्थ क्या होता है? एक तो हमने क्या लिया, संख्या वचन ले लिया दोस्तों। अब अन्य अर्थ क्या होता है? कहना, सुनना, बोलना, सुनाना।
बात किसकी हो रही है? बात किसकी हो रही है? वचन की। तो दोस्तों वचन, एक मैं ये बोल रहा हूं ना, ये मेरा वचन है कि REET है जो 25 अप्रैल को ही होगी। मैं ये क्या बोल रहा हूं? मेरा वचन है, तो ये क्या हो गया? कहना, मैं कह रहा हूं। तो याद रखना वचन का एक अन्य अर्थ भी होता है, वो होता है कहना। आपका ऑप्शन ए है जो क्या रहेगा? सही रहेगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेईस की ओर। तेईस नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, संख्या के जिस रूप से संख्या, संज्ञा के जिस रूप से संख्या का बोध हो उसे क्या कहा जाता है? सर्वनाम, वचन, कारक या लिंग। तो क्या कहा जाता है दोस्तों उसको? उसको कहा जाता है वचन। अगर संज्ञा के किसी भी रूप से संख्या का, संज्ञा के किसी भी रूप से संख्या का बोध हो तो उसे वचन कहा जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 24 की ओर। 24 नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, हिंदी में वचन के कितने भेद माने गए हैं? दोस्तों कुछ क्वेश्चन है जो रिपीट भी हो रहे हैं तो आपको कमेंट करते रहना है। कितने वचन माने गए, सॉरी वचन के कितने भेद माने गए? पांच भेद, चार भेद, तीन भेद या दो भेद। तो सभी को पता है दोस्तों वचन के हिंदी के अंदर दो भेद माने गए हैं और दो भेद कौन कौन से होते हैं? एक वचन और बहुवचन। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 25 की ओर। 25 नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से एक वचन है। चार ऑप्शन दिए गए, इनमें से एक वचन को छांटना है। ऑप्शन है नदी, हम, रुपये, गमले। तो इनमें से एक वचन कौन सा है ये आपको बताना है दोस्तों। सामने दिखाई दे रहा है दोस्तों। तो दोस्तों निम्न में से एक वचन को छांटना है। दोस्तों कुछ गले के अंदर प्रॉब्लम है, इस वजह से अगर कुछ दिक्कत आ रही है बोलने में तो माफी चाहता हूं आपसे। निम्न में से एक वचन है तो दोस्तों यहां पे हम, हम अकेला थोड़ा हो सकता है, बहुत सारे हम, तो ये तो एक वचन नहीं है। रुपये बहुत सारे, ये भी एक वचन नहीं है। गमले, गमला की बात नहीं हो रही, गमले, गमले भी बहुत है, तो ये भी एक वचन नहीं है। नदी, नदी एक वचन, नदियों की बात नहीं हो रही, नदी की बात हो रही है, तो क्या है ये एक वचन है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 26 की ओर। 26 नंबर क्वेश्चन है, एक वचन और बहुवचन का प्रयोग संबंध दर्शाने के लिए किस रूप में किया जाता है? एक वचन और बहुवचन का जो प्रयोग है संबंध दर्शाने के लिए किस रूप में किया जाता है? असमान, अलग अलग, समान, सिर्फ एक वचन। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, समझ के बाहर है, बहुत सारे साथियों के अभी तक समझ में नहीं आया। तो दोस्तों एक वचन और बहुवचन का प्रयोग अगर हम संबंध दर्शाने के लिए करें तो किस रूप में किया जाता है? समान रूप से किया जाता है। याद रखना है दोस्तों, सिंपल क्वेश्चन है। एक वचन और बहुवचन का प्रयोग संबंध दर्शाने के लिए समान रूप से किया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 27 की ओर। 27 नंबर क्वेश्चन है, द्रव्य सूचक संज्ञाओं का प्रयोग होता है।
एक वचन में, द्विवचन में, बहुवचन में, कोई नहीं। तो द्रव्य सूचक, द्रव्य सूचक जो संज्ञाएं होती है उनका प्रयोग हमेशा एक वचन में किया जाता है, याद रख लेना दोस्तों। जो द्रव्यवाचक, द्रव्य सूचक संज्ञा शब्द है उनका प्रयोग एक वचन में किया जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 28 की ओर। 28 नंबर क्वेश्चन है, दोनों वचनों में प्रमुखतः कौन सी संज्ञा का प्रयोग किया जाता है? भाववाचक का, गुणवाचक का, व्यक्तिवाचक का या जातिवाचक का? तो एक वचन और बहुवचन दोनों वचन है, इनमें कौन सी संज्ञा का प्रयोग है जो किया जाता है? तो याद रखना दोस्तों, दोनों वचनों में प्रमुखतः जातिवाचक संज्ञा का प्रयोग है जो किया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 29 की ओर। 29 नंबर क्वेश्चन है, धातुओं की जाति बताने वाली संज्ञाओं का प्रयोग होता है। धातुओं की अगर जाति बता रहे हैं तो उनमें कौन सी संज्ञाओं का प्रयोग होगा? एक वचन का, बहुवचन का, दोनों का या कोई नहीं। अगर धातुओं की जाति बताने की बात हो तो वहां पर एक वचन का प्रयोग किया जाता है दोस्तों, याद रखना। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सिंपल क्वेश्चन है दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 30 की ओर। 30 नंबर क्वेश्चन है, जब आकारांत के पुल्लिंग शब्दों में आ की जगह पर ए लगा दिया जाता है तब वह हो जाता है, बहुवचन हो जाता है, एक वचन हो जाता है, द्विवचन हो जाता है, ए व ब दोनों। बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये भी दोस्तों। आकारांत के पुल्लिंग शब्दों में आ की जगह, आ की जगह ए लगा दिया जाए तो दोस्तों वह बहुवचन हो जाता है। आपका ए ऑप्शन है जो यहाँ पे क्या रहेगा, सही रहेगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 31 की ओर। 31 नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा शब्द है जो सदैव एक वचन में ही प्रयुक्त होता है? जनता, वृषा, हवा व आग, सभी। पूछा क्या है, कौन सा शब्द है जो सदैव एक वचन में, जिसको हम बहुवचन के रूप में प्रयुक्त नहीं कर सकते? तो दोस्तों जनता भी एक वचन है, वृषा भी एक वचन है, हवा हो या आग हो ये भी क्या है, एक वचन है। तो सभी शब्द, चारों के चारों जो शब्द दिए गए हैं ये हमेशा सदैव एक वचन के रूप में प्रयुक्त होते हैं। The option है जो आपका सही रहेगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 32 की ओर। 32 नंबर क्वेश्चन है, हिंदी में निम्न में से कौन से शब्द हैं जो सदैव बहुवचन में ही प्रयुक्त होते हैं? ऑप्शन है आंसू, दर्शन, हस्ताक्षर व प्राण, सभी।
बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों ये भी। तो कौन से शब्द है हिंदी के जो सदैव बहुवचन में ही प्रयुक्त होते हैं? तो बात की जाए आंसू की तो हमेशा आंसू बहुवचन में ही प्रयुक्त होते हैं। दर्शन भी हमेशा ही क्या होते हैं? बहुवचन में ही प्रयुक्त होते हैं। हस्ताक्षर हो वह प्राण हो, दोनों के दोनों हमेशा बहुवचन में प्रयुक्त किए जाते हैं। तो सभी शब्द है जो बहुवचन के अंदर क्या किए जाते हैं? प्रयुक्त किए जाते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तैंतीस की ओर। तैंतीस नंबर क्वेश्चन है, भाग्य शब्द है, एक वचन है, बहुवचन है, दोनों है, निम्न में से कोई नहीं। शब्द की बात करें तो शब्द है भाग्य, और भाग्य शब्द की अगर हम बात करें तो दोस्तों भाग्य जो शब्द है वो क्या है? बहुवचन है। याद रखना आपको, भाग्य शब्द हमेशा बहुवचन में प्रयुक्त होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौंतीस की ओर। चौंतीस नंबर क्वेश्चन है, सोना व चांदी शब्द प्रयुक्त होते हैं एक वचन में, बहुवचन में, दोनों में, इनमें से कोई नहीं। बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये भी। सोना व चांदी जो शब्द है वो प्रयुक्त होते हैं, तो दोस्तों याद रखना सोना हो या चांदी हो हमेशा एक वचन के अंदर प्रयुक्त होते हैं। धातुओं के रूप है, हमने पहले ये क्वेश्चन पढ़ लिया, धातुओं के रूप हमेशा एक वचन में रहते हैं दोस्तों। चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पैंतीस की ओर। पैंतीस नंबर क्वेश्चन है, गुरुजन है, एक वचन है, बहुवचन है, दोनों है, इनमें से कोई नहीं। तो जल्दी से कमेंट करके बताइए दोस्तों। और अगर दोस्तों वीडियो आपको ये पसंद आया, ये अंतिम क्वेश्चन है हमारा दोस्तों, तो अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, अपने मित्रों के पास शेयर करने का जरूर प्रयास करना दोस्तों। चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। तो जल्दी से कमेंट कीजिए, गुरुजन है तो दोस्तों गुरुजन, गुरुजन, गुरुजन बहुवचन शब्द है दोस्तों। आपका ब ऑप्शन है जो यहाँ पे क्या रहेगा, सही रहेगा। तो दोस्तों ये थे हिंदी व्याकरण के वचन से संबंधित महत्वपूर्ण पैंतीस क्वेश्चन। आशा रखता हूं आपको बहुत पसंद आए होंगे, आपने आगे भी बहुत शेयर किया होगा, और नहीं किया तो जल्दी से अब शेयर कर दो दोस्तों। लाइक नहीं किया तो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। आप सभी को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।